तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट में हमसे क्या पूछा गया है। If the charge on an electron is 1.6 point six into ten की power minus nineteen coulomb, how many electrons should pass through a conductor in one second to constitute one ampere current. तो यहाँ पे हमें इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है वो हमें यहाँ पे गिवन है और हमें यहाँ पे बताना है कि यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन पास करेंगे एक सेकंड में एक ampere current में। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। हमें यहाँ पे चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन रखा है जो कि यहाँ पे कितना है 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम है। तो जो यहाँ पे करंट का फॉर्मूला होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, चार्ज अपॉन टाइम होता है। हमें यहाँ पे निकालना क्या है, हमें यहाँ पे क्वांटिटी ऑफ चार्ज मूव निकालने के कितने इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे पास होंगे। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, Q equal to I multiply T। तो जो हमारा यहाँ पे करंट है वन ampere है और जो टाइम दे रखा है वो यहाँ पे क्या रखा है वन सेकेंड का। तो जो हमें यहाँ पे आई की वैल्यू दे रखी है वो यहाँ पे वन ampere दे रखी है और टाइम हमें यहाँ पे वन सेकेंड का दे रखा है। पुट कर देंगे तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, वन कूलम आ जाएगा। हमें यहाँ पे निकालना क्या था कि यहाँ पे वन कूलम चार्ज से कितने इलेक्ट्रॉन्स पास करेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, if charge is one coulomb, if charge is one coulomb the number of electrons. तो यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो यहाँ पे क्या होंगे, पास करेंगे। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिंपल डिवाइड हो जाएगा one upon one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम हो जाएगा। सिंपल मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई कर दूंगा, जिससे कि यहाँ पे जो पॉइंट है वो यहाँ पे क्या हो जाए, रिमूव हो जाए। तो ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई करने पे ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये हमारा टेन हो जाएगा। और टेन को अगर मैं यहाँ पे वन पॉइंट सिक्स से करूँगा तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, सिक्सटीन इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन हो जाएगा। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, सिंपल डिवाइड करना है, टेन को किससे करना है, सिक्सटीन से करना है। तो पॉइंट लगा के मैं यहाँ पे जीरो ले सकता हूँ। अब हमें यहाँ पे किससे करना पड़ेगा, सिक्सटीन सिक्स जा, सिक्सटीन सिक्स जा हमारे यहाँ पे कितना होता है, नाइन्टी सिक्स होता है। बचा हमारे यहाँ पे कितना, फोर, पॉइंट लगा रखा है, जीरो ले सकते हैं। अब यहाँ पे क्या होगा, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू होगा। अब यहाँ पे बचा कितना, एट बचा, पॉइंट लगा हुआ जीरो ले सकते हैं। एंड सिक्सटीन फाइव जा यहाँ पे कितना होता है, एट्टी होता है। तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा हमारा zero point six two five into ten की पावर। अब जो यहाँ पे माइनस नाइनटीन था इसको अगर हम ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस का नाइनटीन हो जाएगा। और हम यहाँ पे निकाल के रहे थे, इलेक्ट्रॉन्स निकाल रहे थे, तो ये हमारे यहाँ पे क्या आएगा, इलेक्ट्रॉन्स में आएगा। और इसको आप चाहे तो यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं six point two five into ten की पावर एटीन इलेक्ट्रॉन्स। अब यहाँ पे क्या होगा, अगर मैं यहाँ पे एक पॉइंट को आगे करता हूँ तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक पॉइंट यहाँ से रिड्यूस हो जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे क्या करा, एक टेन निकाल के इससे मल्टीप्लाई कर दी, तो पॉइंट हमारे यहाँ पे क्या होगा, आगे आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा कितना होगा, six point two five into ten की पावर एटीन इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। तो होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।